ये अस्मिता ऑर्गेनिक फार्म है और यहाँ पीछे देख सकते हैं कि मैंगो, लेमन और Mahogany का प्लांटेशन पिछले साल किया गया है और इस Mahogany के ऊपर Black Pepper का प्लांटेशन होने वाला है। बीच में Toor लगाई गई है और ये Mahogany का प्लांट है। इसे लास्ट ईयर लगाया गया था और इसको ऊपर अभी जो है Black Pepper लगाया जाएगा और Black Pepper के शेड के लिए ये Castor प्लांट लगाया गया है जो उसको शेड प्रोवाइड करेगा। दो तरफ से Black Pepper लगेगा और Castor जो है उसको शेड प्रोवाइड करेगा। बीच में Toor का प्लांटेशन है। Toor nitrogen fixation करता है और मल्चिंग के काम आता है। ये आप देख सकते हैं कि ये जो कचरा आपको नज़र आ रहा है, ये कचरा नहीं है तो जंगली घास है जो यहीं से खेत में से तोड़ करके मल्चिंग की गई है। इस मल्चिंग के वजह से मॉइस्चर मेंटेन होता है और नीचे जो घनजीवामृत डाला जाता है तो उसकी वजह से अर्थवर्म्स पैदा होते हैं और अर्थवर्म्स की वजह से वाटर रिटेंशन होता है। और जब दुष्काल पड़ता है या हीट ज़्यादा पड़ती है या बरसात कम पड़ती है तो पेड़ जो है ज़मीन में से ही पानी अपने आप ले लेता है। ये केसर के प्लांट्स हैं और बीच में लेमन है, सिट्रस। साथ ही में यहाँ पर इसी प्लॉट के अंदर तेज पत्ते की भी प्लांटेशन होने जा रही है। तेज पत्ता भी यहाँ पर लगेगा और बैम्बूज भी इस प्लॉट पे लगे हुए हैं। तो ये मल्टीपल इंटर प्लांटेशन प्लॉट है जिसमें बैम्बूज, मैंगो, लेमन, तेज पत्ता, Mahogany, Black Pepper और इंटरक्रॉपिंग बीच में Toor, मूंग।